Hello students, welcome to our digital class. Today we will read conversation and the book is Let's Talk, a conversation book 1 for students of class 1. चलो आज पढ़ते हैं हमारे बुक LET'S TALK जो कि कन्वर्सेशन के ऊपर आधारित है CLASS 1 बच्चों के लिए। ओके, तो आज हम हिंदी, उड़िया, english सब मिला के बात करेंगे, मिला के पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये हो गया LET'S TALK का बुक। ओके, पेज 2 पे चलो, पेज 3, पेज नंबर 3 पे चलो। तो यहाँ पे देखो फर्स्ट क्वेश्चन, हमें english में अगर बात करना है तो हमें क्या करना होगा, हमें सीखना होगा कैसे बात करते हैं। चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1। कोई भी आपके घर पे आएगा, पूछेंगे कि what is your name, क्या पूछेंगे, what is your name. तो आप क्या बताओगे, my name is Rahul Sharma. यहाँ पे जो बच्चा है उसका नाम है राहुल शर्मा, इसलिए वो बता रहे हैं my name is Rahul Sharma. तो आप लोग भी आप खुद के नाम बत-, बता दोगे, क्या बोलोगे आप लोग, my name is आपके खुद का नाम, ठीक है। तो फिर से बता रहा हूँ, पूछ रहा हूँ मैं, what is your name, बताओ। अब बताओगे my name is, अपने अपने नाम बता दो। ओके, वेरी गुड, ये पूरा प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। What is your name बोलोगे तो my name is Rahul Sharma, Rahul Sharma के जगह पे अपने अपने नाम लेना, ठीक है। और आप लोग भी अपने अपने मम्मी पापा को पूछो, मामा what is your name, तो तुम्हारे मामा भी बताएंगे my name is, उनके नाम बताएंगे। अपने पापा को पूछो what is your name, तो अपने पापा बताएंगे कि my name is, उनका नाम बता देंगे, तो तुम्हें अच्छा लगेगा, ठीक है ना। चलो अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन। दूसरे क्वेश्चन पे क्या है, what is your mother's name. Mother मतलब क्या है, मदर मतलब माता जी का, माता जी को मदर बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या पूछे हैं, what is your mother's name, तुम्हारे माता जी का नाम क्या है। तो क्या बताओगे, my mother's name is Sunita Sharma.
यहाँ पे कौन खड़ा है, कौन बता रहा है? राहुल शर्मा ने बता रहे, इसलिए राहुल शर्मा जी के माता के नाम सुनीता शर्मा है। तो इसलिए अगर आपको कोई पूछेंगे what is your mother's name, तो क्या बताओगे? My mother's name is Sunita Sharma के जगह पर अपने अपने माता जी का नाम बता देना। ठीक है, तो फिर से पूछ रहा हूँ, what is your mother's name, तो क्या बताओगे? My mother's name is Sunita Sharma. ठीक है, मैं यहाँ पे जो किताब में लिखा है वही बताऊंगा, आप लोग अपने अपने माता जी का नाम लिख लेना। ठीक है, तो अभी याद रहेगा, what is your name बताने से, पूछने से क्या बताओगे? My name is Rahul Sharma. अगर पूछेंगे what is your mother's name, तो क्या बताओगे? My mother's name is Sunita Sharma. चलो अब चलते हैं question number three. What is your father's name? Father मतलब किसको बोलते हैं? पिताजी को फादर कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बताना होगा आप लोगों को? अपने अपने पिताजी का नाम बताना होगा। ठीक है, तो क्या बताओगे? My father's name is Rajesh Sharma. ये राजेश शर्मा किसका नाम है? राहुल शर्मा जी के पिताजी का नाम है। ठीक है, तो आप लोग क्या बताओगे? My father's name is, अपने अपने पिताजी का नाम बता देना। ठीक है, तो मैं फिर से पूछ रहा हूँ, what is your father's name? आप लोग बताओगे my father's name is Rajesh Sharma. ठीक है, देखो उसके साइड में एक सर्कल दिया है ना, वहाँ पे अपने पिताजी का फोटो लगाना है। और मदर्स के साइड पे जो लिखा है what is your mother's name के साइड पे एक बॉक्स है, सर्कल है, तो वहाँ पे अपने माताजी का फोटो लगा देना। ओके, तो हम अभी चलते हैं question number four. How old are you? तो क्या बताओगे? अपना उम्र कितना है? यहाँ पे राहुल शर्मा का एज कितना है? सेवन ईयर्स से, तो इसलिए वो क्या बता रहे हैं? I am seven years old. क्या बोल रहे हैं? I am seven years old. तो आप क्या बताओगे? आपके एज पूछ लो मामा को, पापा को, अपने उम्र पूछ लो। ठीक है, तो how old are you, तो बताओगे I am अपना एज, उसके बाद years old. I am seven years old, I am six years old, I am eight years old, I am nine years old, I am ten years old. ऐसे तो अपना अपना उम्र बता देना। I am seven years old. Okay, तो अभी हम लोग क्या सीखे? चार सीखे। What is your name? My name is Rahul Sharma. What is your mother's name? My mother's name is Sunita Sharma. What is your father's name? My father's name is Rajesh Sharma. How old are you? I am seven years old. Okay, तो पेज नंबर फोर पे चलते हैं। फोर पे क्या पूछे हैं? Which class are you in? क्या पूछ रहे हैं? Which class are you in, मतलब वो पूछ रहे हैं कि आप कौन सी कक्षा में हैं, कौन सी क्लास में पढ़ाई पढ़ाई कर रहे हैं। तो आप आंसर क्या दोगे? I am in class one. Class one कौन पढ़ रहा है? राहुल शर्मा ने CLASS 1 पढ़ रहे हैं, इसलिए वो बता रहे हैं I am in class one. ठीक है, तो आप जो उनसे जिस क्लास में हो उसी क्लास का नाम बता देना। तो फिर से पूछ रहा हूँ, which class are you in? तो क्या बताओगे? I am in class one या टू या थ्री या फोर या फाइव। ओके, तो यहाँ पे I am in class one. ठीक है, तो next question, which school do you go? तो यहाँ पे दो आंसर हो पाएगा। एक तो आंसर होगा I study in OMGV Gayatri Vidyapeeth, और भी हो सकता है क्या? I go to OMGV Gayatri Vidyapeeth. Okay, तो क्या होगा क्वेश्चन देखो, सुन लो, which school do you go? तो क्या बताओगे? Answer one, I study in OMGV Gayatri Vidyapeeth. और सेकंड आंसर ये भी हो सकता है, I go to OMGV Gayatri Vidyapeeth. Okay, तो फिर से पूछ रहा हूं, which school do you go? तो क्या बताओगे? I study in OMGV Gayatri Vidyapeeth. Which school do you go? आप ये भी बता सकते हैं, I go to OMGV Gayatri Vidyapeeth. Okay, समझ में आ गया? Very good. तो अब बताओ, Next question, what is the name of your class teacher? What is the name of your class teacher? देखो W H A T, what के ऊपर कॉमा जैसा है, उसके बाद एस है, तो इसको व्हाट्स भी बोल सकते हैं और what is भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो what's the name of your school, sorry what is the name of your class teacher. Question क्या है? What's the name of your class teacher. तो आंसर क्या दोगे? My class teacher's name is Manisha Mohanty. Manisha Mohanty किसका नाम है? राहुल शर्मा के क्लास टीचर के नाम। ओके, तो आप कैसे बताना, जो टीचर तुम्हारे स्कूल में फर्स्ट क्लास लेते हैं उनको क्लास टीचर कहते हैं। ओके, जो टीचर तुम्हारे फर्स्ट क्लास लेते हैं उनको क्लास टीचर कहते हैं। तो अब बताओ जो तुम्हारे क्लास टीचर है उनका नाम बताओगे, ठीक है। तो क्या बताओगे? My class teacher's name is Manisha Mohanty. Manisha Mohanty की जगह पे आप अपने अपने टीचर्स का नाम ले लेना। ओके, तो क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, what is the name of your class teacher? तो क्या बताओगे? My class teacher's name is Manisha Mohanty. Okay, my class teacher's name is Manisha Mohanty. Okay, फिर से पूछ रहा हूँ, what is the name of your class teacher? तो क्या बताओगे? My class teacher's name is Manisha Mohanty. Okay, very good. तो next question, question number 8, what is the name of your head mistress? Head mistress मतलब क्या है? प्रिंसिपल भी हो सकते हैं और हेड मिस्ट्रेस भी हो सकते हैं। हमारे स्कूल में उनको प्रिंसिपल कहते हैं, ठीक है। तो what is the name of your head mistress? तुम्हारे हेड मिस्ट्रेस के नाम क्या है? ओके, तो देखेंगे, my head mistress name is Shobha Rani Mohanty. Okay, क्या है? My head mistress name is Shobha Rani Mohanty. ठीक है, और बता सकते हो, the name of my head mistress is Shobha Rani Mohanty. Okay, what is the name of your head mistress? तो तुम बता सकते हो, my head mistress name is Shobha Rani Mohanty. What is the name of your head mistress? The name of my head mistress is Shobha Rani Mohanty. फिर से पूछ रहा हूँ, what is the name of your head mistress?
My headmistress name is Shobharani Mohanty. What is the name of your headmistress? The name of my headmistress is Shobharani Mohanty. Okay, very good. तो आप लोगों को ये आठ क्वेश्चन पूरा याद रखना है, ठीक है, और असाइनमेंट पे खुद रिकॉर्डिंग करके मुझे भेजना है फिर से, ठीक है। तो मैं कुछ जैसे कि तुम्हें होमवर्क दूंगा तो उसमें सबमिट करना। ओके, आज के लिए उतना ही। कल हम पेज नंबर पाँच पे जाएंगे। ओके, तब तक के लिए अलविदा। Wish you all the very best. Okay, thank you.